Utsah aur at nahi rahi hai बाय सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। बादल गरजो, घेर घेर घोर गगन धाराधर ओ। व्याख्या। कवि बादलों से जोर जोर से गरजने का निवेदन करते हुए बादलों से कहते हैं कि हे बादल, तुम जोरदार गर्जना अर्थात जोरदार आवाज करो और आकाश को चारों तरफ से पूरी तरह से घेर लो, यानी इस पूरे आकाश में भयानक रूप से छा जाओ और फिर जोरदार तरीके से बरसो, क्योंकि यह समय शांत होकर बरसने का नहीं है। ललित ललित काले घुंघराले बाल कल्पना के से पाले। कवि बादलों के रूप सौंदर्य का वर्णन करते हुए कहते हैं कि सुंदर सुंदर काले घुंघराले अर्थात गोल गोल छल्ले के आकार के समान बादलों, तुम किसी छोटे बच्चे की कल्पना की तरह हो। कहने का तात्पर्य यह है कि जैसे छोटे बच्चों की कल्पनाएं, इच्छाएं पल पल बदलती रहती हैं तथा हर पल उनके मन में नई नई बातें या कल्पनाएं जन्म लेती हैं, ठीक उसी प्रकार तुम भी अर्थात बादल भी आकाश में हर पल अपना रूप यानी आकार बदल रहे हो। विद्युत छवि उर में कवि नवजीवन वाले। वज्र छिपा नूतन कविता फिर भर दो, बादल गरजो। कवि आगे बादलों से कहते हैं कि तुम अपने हृदय में बिजली के समान ऊर्जा वाले विचारों को जन्म दो और फिर उनसे एक नई कविता का सृजन करो। कवि ने बादलों की तुलना कवि से की है क्योंकि जिस प्रकार बादल धरती के सभी प्राणियों को नया जीवन प्रदान करते हैं, उसी प्रकार कवि भी हमारे अंदर के सोए हुए साहस को जगाते हैं। कवि बादलों से निवेदन करते हुए कहते हैं कि बादलों, तुम अपनी कविता से निराश हताश लोगों के मन में एक नई आशा का संचार कर दो। बादल जोरदार आवाज के साथ गरजो ताकि लोगों में फिर से नया उत्साह भर जाए। विकल विकल उन्मन थे उन्मन विश्व के निदाग के सकल जन। व्याख्या। अत्यधिक गर्मी से परेशान लोगों के मन की स्थिति का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि संसार के सभी लोग अत्यधिक गर्मी के कारण बेहाल है, व्याकुल है और अत्यधिक गर्मी के कारण अब उनका मन कहीं नहीं लग रहा है। आए अज्ञात दिशा से अनंत के घन तप्त धरा जल से फिर शीतल कर दो बादल गरजो। कवि कहते हैं अज्ञात दिशा से आए हुए, यहाँ पर बादलों को अज्ञात दिशा से आया हुआ इसलिए कहा गया है क्योंकि बादलों के आने की कोई निश्चित दिशा नहीं होती है, वो किसी भी दिशा से आ सकते हैं। और पूरे आकाश पर छाए हुए घने काले बादलों, तुम घनघोर वर्षा कर तपती धरती को अपने जल से शीतल कर दो। बादलों, तुम जोरदार आवाज के साथ गरजो और लोगों के मन में नया उत्साह भर दो। अट नहीं रही है आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। व्याख्या। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने फागुन माह में आने वाली वसंत ऋतु का वर्णन बहुत ही खूबसूरत ढंग से किया है। कवि कहते हैं कि फागुन की आभा अर्थात सुंदरता इतनी अधिक है कि उस पर से नजर हटाने को मन ही नहीं करता।
अर्थात कोई भी अपने आप को उसका आनंद लेने से रोक नहीं पा रहा है। फागुन की सुंदरता प्रकृति में समा नहीं पा रही है, यानी वसंत ऋतु में प्रकृति बहुत सुंदर लग रही है। कहीं सांस लेते हो, घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आंख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने उस समय का वर्णन किया है जब वसंत ऋतु में हर ओर हरियाली और फूलों की खुशबू फैल जाती है। उस समय कवि को ऐसा लगता है मानो जैसे फागुन खुद सांस ले रहा हो और सुगंधित वातावरण से हर घर को महका रहा हो। कवि आगे कहते हैं कि कभी कभी मुझे ऐसा एहसास होता है जैसे तुम फागुन माह आसमान में उड़ने के लिए अपने पंख फड़फड़ा रहे हो। कवि वसंत ऋतु की सुंदरता पर मोहित हैं, इसीलिए वो कहते हैं कि मैं अपनी आंखें तुमसे हटाना तो चाहता हूं, लेकिन मेरी आंखें तुम पर से हट ही नहीं रही हैं। पत्तों से लदी डाल कहीं हरी, कहीं लाल, कहीं पड़ी है, उड़ में मंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है। कवि कहते हैं वसंत ऋतु में चारों ओर के मनमोहक वातावरण का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि सभी पेड़ पौधों की शाखाओं में नए नए कोमल पत्ते निकल आते हैं, जिसके कारण चारों तरफ के पेड़ हरे एवं लाल दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि पेड़ों पर हरे पत्तों के बीच लाल फूल उग आते हैं। कवि उस समय की कल्पना करते हुए कहते हैं कि ऐसा लग रहा है मानो जैसे प्रकृति ने अपने हृदय पर रंग बिरंगी धीमी खुशबू देने वाली कोई सुंदर सी माला पहन रखी हो। कवि के अनुसार वसंत ऋतु में प्रकृति के कण कण में अर्थात जगह जगह इतनी सुंदरता बिखरी पड़ी है कि अब वो इस पृथ्वी में समा नहीं पा रही है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कमेंट में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।